हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू हैकरोम दोस्तो आज हम लोग बहुत ही अजूबा चीज बनाने वाले हैं इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि और इस वीडियो में मज़ा आ सके दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं A no craft कोई विची जो उड़ता है उसमें कोई ना कोई मुवींग पार्ट होता है लेकिन इसमें कोई बने लगता है तो चलिए भीसे बनाना स्टार्ट करते हैं दोस्तों से बनाने के लिए सब से पहले हमें चाहिए वहीघ गुइल्टे जेनरेटर ज देखिए मैं इसको connect कर रहा हूं और इसमें safety रखना तो बहुत ही ज्यादा जरू है नहीं तो यह जोड का धटका दे सकता है यहापर मैं on कर रहा हूं अब यह तो यह तो बहुत ही ज्यादा आवाज कर रहा है तो चलिया अब craft का body बनाना start करते हैं मैं इसके लिए ले रहा हूं bamboo stick और plastic straw और इसको मैं triangle shape में fix कर दे रहा हूं कुछी इस तरीके से अब मैं इसमें aluminum foil यहाँ पर fix कर दे रहा हूं इसके उपर वाले भाग को मैं मोड दूंगा और नीचे वाले भाग को इस ट्रेट ही रहने दूंगा अब मैं यहाँ पर पतला copper का wire fix कर दे रहा हूं इस copper wire में insulation नहीं है अब मैं wire fix कर लिया हूं और देख सकते हैं कितना amazing दिकाई दे रहा है triangle shape का तो चलिए अब इसमें उपर वाले wire में positive wire जोड दे रहा है और नीचे aluminum foil में negative wire जोड दे रहा है अब इसको stable रखने के लिए इसमें मैं धागा fix कर दे रहा हूं ताकि यह stable रह सके power supply के लिए मैं use कर रहा हूं 24 volt के battery और ZVS kit इसको मैं fix कर दिया हूं flyback transformer में और flyback transformer के output को मैं fix कर दिया हूं voltage multiplier में और इसका output मैं fix कर दिया हूं इस क्राफ्ट में अब इसका पूरा तरह से सेट अप हो चुका है दोस्तों इसमें जो पतला वाला वायर है यह पुजेटिव इलेक्ट्रोड है इसमें हम लोग 5 लाख भूल्ट देंगे जिससे इसके आस पास का गैस का पाइटिकल आयोनाइज हो जाएगा और एलमोनम फाइल यानि निगेटिव इलेक्ट्रोड की और एट्रेक्ट होने लएगा यानि आयोनिक वी नीचे की तरफ एक्सलिवीर्ट करने लेगा और इस मुंउमेंटम से थोड़ा सा थ्रश्明 जाएगा जिसे या आयोनो क्राप्त हवा में ऊढ़ने लेगा तो चलियाएव इसको श्राट करके देखते हैं कैसे या उड़ रहा है चलियाएव इसको स्तार्ट करते हैं यहां से मैं योर रहा और यहां पर मेरा पाल खड़ा हो रहा है वो यह देखिए देखिए कैसे उड़ रहा है यहां पर जो इसका पुजिटिव एलेक्ट्रोड से वो भाइवरेट कर रहा है यहां पर देख सकते हैं हमीजिंग यहां पर भी वो इसके पास में नहीं जाना होगा नहीं तो बहुत ही जोड का जटक लाएगा और देख सकते हैं कितना उचाई तक उड़ गया है तो दोस्तों देखा आपने यह क्राफ्ट आयोनिक विंड के चलते आसानी से उड़ जा रहा था सन भी सोलर विंड छोड़ते रहता है जो कि एक आयोनिक विंड होता है हमारा एट्मोस्पेर चार्ज से भड़ा पड़ा हुआ है अगर एक ऐसा टेक्नलोजी विक्सित किया जा है जिसमें इन चार्ज का यूज करके इस तरह के बड़े से क्राफ्ट को चला सके तो हम लोग बढ़ एक ट ऊंग कि एक एक डार्ज करके एक है जा हुआ है कर दो लगे शगवार कर दो भजहार को अब ड़े जगार को अबड़ार । झाल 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 झाल